नमस्कार सातियों तो आज 16 में 2024 बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टन शेर्स के पर कुछ इंपॉर्टन अपडेट से कुछ इंपॉर्टन न्यूज है तो चली के करके कवर करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे पावर सेक्टर की दिगज कंपणी NHPC Limited की शेर्स के बारे में तो दोस्तों तैयार हो जाए कल के लिए कल यानी 17 तारीक को कंपणी की रेजल्ट आउट होगा उसके साथ इस बार कंपणी डिविरेन का भी रेकमेंड करेंगा कल आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूँगा दोस्त अब जितने भी वज़े कंपणी के रेजल्ट आउट हो जाएगा सबसे पहले मैं आपको इसी चैनल के बड़ वीडियो के साथ शेर कर दूँगा जैसे आज हिंदुस्तान अनुटिक्स लिमिटेट का जैसे रेजल्ट आउट होगा कर दिया था ओके तो कल कैसा परफॉमें इस पे अल्मोस्ट 0.98% तेजी के साथ आज की डेट में देखें कोई बहुत बड़ा तेजी तो नहीं था कल कंपणी की रेजल्ट है आई थिंग की अभी शेर थोड़ा बहुत यहां पर अपने आपको बट कल यहनी 17 तारीक के लिए न अभी से आप देख सेक्तों हजार से जादा शेर एमोडल लग चुका है आज की डेट में जैसे वॉल्यूम भी काफी बढ़िया था आठ करोर से जादा शेर ट्रेड वा उसके साथ सा डेलिवर्वल परसंडेज भी काफी नोटीसिबल था 34.34% के आस पास तो आई थिंग के देखे कल अगर डूरिंग म पार्केर में रिजल्ट आउट होता है तो उसकेस में तो ओविसली नेक्स डे जब बजार ओपन होगा यानि सैटर्डे जो पार्शियल ट्रेडिंग रखा है है तो उस सेजन पर हमने देखा कि इंपक्ट देखने को मिलेगा एनिवे जो भी अपडेट होगा तो कल मैं आप पार्शियल लेना चाहिए ओके नेक्स दोस्तों इंपोर्टेंट कंपणी है वेल जान डैनिशन लिमिटेड यह बेसिकली देखे एक छोटे ले बिल्की बट अच्छी कंपणी है पहले आप देख लिए इसका रिटर्ण के प्रोफाइल 6 मेने पर यह शेयर ने पैसा और बोनस दिया जाएगा यह अल्टिमेटली आपका जो शेयर है मतलब नमबर अफ कॉंटिटी शेयर वह दुग न हो जाएगा एक के बाते दो मिलेगा दो है तो चार हो जाएगा पांच यह तो दस होगा दस है तो बीस होगा इसी रेशियो में आपको बोनस होगा बागी देखे छोटे लेबल की कंपणी जरूर है बट कंपणी काफी स्ट्रॉंग है और मोस्ट यहां पर 900 करोर के आसपास इसका टोटाल मार्केट के अप्लाइशन है तो देखे कंपणी कितने भी अच्छे कंपणी हो बट छोटे होने के करण काफी रिस्क की भी है जैसे कि आप कंपणी अच्छी कंपणी है अगर आपको कैलकुलेटर रिस्क लेना है या थोड़ा रिस्क आप मैनेज कर सकतो उस केस में आप चाहे तो इसके साथ जा सकतो ओके नेक्स दोस्तों हम बात करेंगे अधानी पावर के ओपर दोस्तों अक्सर हमने देखा कि हाली में न हम HL, Angel 1 हो गया, Tata Power हो गया, Tata Motors हो गया, NHPC हो गया, Ireda हो गया, IRFC हो गया और भी बहुत सारे शेयर को बहुत बार यहां पर कवर कर चुका है अधानी पावर में दोस्तों धीमी गती से एक बहुत अच्छा रैली देखने को मिल रहा है जैसकि देखे पांस दिन पे शेयर जो है द अपना All Time High को भी टच किया, देखे शुरुआत में ही, शुरुआत दिया उस लेवल पे, सारे शेयर कोबर 652 रुपए वही इसका फिर्ट टूरीक साइब भी है, साथ में All Time High भी है, अब बात यह कि आगे क्या करना चाहिए, चलिए यहां पर देख लेते हैं, बेसिकली Analyst कुछ रिकमेंडेशन किया है, कि क्या आपको करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, पहले एक एक करके बात करेंगे, यहां पर आनलिस द्वारा क्या statement दिया, तो बहुत सारे इसकी पर्फोर्वेंस हुआ, उसके उपर बेस करके का, कि इसका रिजिस्टेंस है, आज जहां इसको कवर किया, साथ में यह भी का, कि शेर जो है नियर टम पे 800 तक भी जाने का चांस है, क्योंकि कमपनी की इस बार रिजल भी काफी बढ़िया था, और पोटेंशियल तो है, इसका वैलेशन भी काफी कम है, एक और इनलिस्ट ने का, यह शेर जो है नियर टम पे 675 से ले स्टॉप लॉस ट्रकने के लिए 602 के आसपास, ठीक है, अब इस बार इस बार इस बार से बोलता हम, अच्छा बुड़ा चलता रहता है, ठीक है, अच्छे कमपनी है, तो यहां पर आपको ऐसा नहीं कि हमेशा चल जाएगा, जैसे कि बहुत लोग आपने देखा होगा, क्या करूं, ना करूं, सोचके, सेल करके निगल गया था, अब सोचे, उस लेवल पर अगर किसी ने पेशन्स रखा था, आज कितना बड़ा प्रॉफिट होता था है कि नहीं, ठीक, वैसे ही मैं बात बोलूँगा, अदानी पार की किसमें, कमपनी अच्छी कमपनी है, करता है, मैं आपको एक बड़ यहां पर दिखाता हूं, यहां पर आपको थोड़ा पेशन्स दिखाना पड़ेगा, तब ही आप चाहे तो जा सकतो इसके साथ, ठीक है, ओके तो नेक्स दम बात करेंगे वेदानता, आज दोस्तों वेदानता कभी एक बहुत इंपोर्टन ब दूसरा डिविडेंट, तीसरा इन्वेस्टमेंट, जैसे कि कमपनी इस बार फंड रेस करेगा, सारे आठ हजार करोर का, और यहां पर इन्वेस्टर्स के लिए खुश खबर, खास करके शेयर हुल्डर के लिए 11 रुपए पर शेयर का डिविडेंट अनॉस्मेंट कर दिया इन्टर्म डिविडेंट है, और उसका कमपनी रेकॉर्ड डेट फिक्स्ट क्या है, 25 माई के दिन, 25 में, यानि अपकमिंग ट्रेइंग विग पे, तो मेरे बात अब ध्यान से सुनना, आप अगर 24 में, 24 में, या तो उसके पहले, आप वेदानता के शेयर परचेस किया, अल्सो एप्रूफ सेटिंग आप अफ कंटिनिवर्स कास्ट, कॉपर रॉट प्लांट इन सौधी अरबिया, सौधी अरबिया के अंदो 200 फिर से एक और, कॉपर रॉट प्लांट यहां पर बनाने जा रहा है, जो कि अपने यहां पर बहुत अच्छी पाओ, ओविसलिए तो मैं बोलूँगा, एक अच्छे रिटन देने वाला, शेर की नजर से मत देखना, भले ही शेर लास्ट कुछ महीनों पर एक्चुली बहुत अच्छे रिटन, एक्चुली में दिया, जाए 6 मेने की बात कर या एक साल की बात करे, जैसे का आप देख से तो बीच में काफी बहुत ज़्यादा डेटा है कंपोनी कोबर, प्लेज बहुत ज़्यादा है, गिरिविरा कशियर 99.99% है, ठीक है, तो यह सारे चीज आपके दिमाग में पहले होना चाहिए, उसके बाद अगर आपको ठीक टाक लागे, डिविडेन की उपर बेस करके, आप इन्वेस्ट प्रियूशन, 32% की प्रियम, दोस्तों, आज इसका प्राइज बैन आनौसमेंट बहुत अच्छी कमपनी है, हरियो माटा, 200% की प्रियम, अभी पहुंच चुका है, 208% की प्रियम, रूलका इलेक्ट्रिकल्स, 87% की प्रियम, गो डिचिज जनेरेल, बहुत ही खराब चल रह प्रियम, एच्टेक फ्लूइट, 80% की प्रियम, प्रियाटेक्स इंडस्ट्री, 35% की प्रियम, प्रिमियर रोड लाइन, 26% की प्रियम चल रहे ग्रे मार्केट पे, बाकी अल्मोस्त आज सारे लिस्ट हो चुका है, नेक्स डम बात करेंगे, एंजल वन, दोस्तों, बीच ब ये शेयर का ओल टाइम हाई है, लगबख 3,900, आज से लगबख 2,3 मैने परे टच किया था, वहाँ से शेयर बीच में गिरते गिरते 2400 तक पहुंच गया था, और ये एक ऐसे मार्केट या ऐसे इंडस्ट्री को काम करता है, जहां पर मार्केट जो है, हर एक घंटे पे, एक पाइंगे, जरूर इसके साथ जा सकतो, बहुत ही अच्छी कंपनी है, प्यारा कंपनी बद आज की रेट पे एक चोटा सा नेगेटिव अपडेट आया है, एक्चुली देखे, एंजल वाइन्स ऑथोराइस्ट पेंशन पेनलाइस्ट रूपीस 9,00,00, पर रनिंग इलीगल अब देखे, कुछ यहां पर इशू हुआ है, जिसके कारण, एंजल वान को टोटल 9,00,00, यहां पर पेनल्टी लगा दिया, ठीक है, तो यह एक नेगेटिव नप देखे, बड़े कंपनी है, इसके कैस में 9,00,00, की पेनल्टी मतलब कोई बहुत बड़ी बात ने है, ठीक ह है, तो जरूर आप जा सकतों, एंजल वान के साथ ठीक है, ओके तो लास्ट एन फाइनल अपडेट इस वीडियो की, वह ओए ओइनजीसी, ओइनजीसी शेयर को शुरुआत करेंगे, बड़ उसके पहले दोस्तों, अगर आपको वीडियो भी तक अच्छ लगा, इंफरमेट सेक्टर की छोटे से कंपनी, छोटे से बोलना भी गलत होगा, उतना भी छोटा नहीं है, बिकास इसका वैलिवेशन आप देख लिजे, आठ सो मिलियन डॉलर, आठ सो मिलियन डॉलर मतब अप्रॉक्सिमेटली पकल लिजे, सारे 6,000 करोर के आसपास, तो इतना करोर में दोस सिदा सिदा कंपनी का ब्यापार तो एक्समेंड करेगा, शेर प्राइस के अंदर भी बहुत अच्छा उच्छा उच्छा आपको देखने को मिल सकता है, तो अच्छी कंपनी है, अगर हम बात करें, ओइंजिसी की ऑल्ल टाइम हाई 292 के आसपास है, आज की डेर पे आपको यही है, तो आप चाहतों जाएए, आदर्वाइस इगनोर कीजिए वो आपके उपर डेपेंड करेंगे, बट हाँ मैं आपको इतना बोलूँगा, लॉंग टाम के लिए अच्छी कंपनी आपके वास है, शेर तो होल्ड करके रख दीजिए, ठीक है, बागी दोस्तों वीड आपकरते हो, टेक क्यार, बाबाई, जय हिंद,